दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों का इन्वेस्टमेंट Nestle india company में होगा, लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि Nestle कौन सी चीज़ बनाती है या किस किस कैटेगरी में कंपनी काम करती है, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं? आप में से बहुत सारे लोग मुझे नहीं बता सकते। इसी समस्या को दूर करने के लिए, इसी ज्ञान की कमी को पाटने के लिए मैं अपने इस चैनल पर इंक्रीज योर नॉलेज नाम से एक सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ। इंक्रीज योर नॉलेज नाम का फोल्डर इस चैनल के प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा। यदि कोई बाद में भी देखना चाहे तो वहाँ उस प्लेलिस्ट में जाकर इस वीडियो को देख सकता है और अपने ज्ञान को बढ़ा सकता है। बहरहाल, इस सीरीज़ को शुरू करने के पीछे का मकसद ये है कि एज ए इन्वेस्टर, एक इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम शेयर बाज़ार में कदम रखते हैं तो हमें शेयर बाज़ार के बारे में, कंपनियों के बारे में जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, जो जानकारियाँ होती हैं, वो पता होनी चाहिए। इसी जानकारी को पूरा करने के लिए मैं ये सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ। फिलहाल हम चलते हैं Nestle india पर बात करते हैं Nestle india कौन सी चीज़ बनाती है, किस किस कैटेगरी में कंपनी काम करती है, कितना पैसा कमाती है और सबसे ज़्यादा पैसा किस चीज़ को बना के कंपनी कमाती है। देखिए, Nestle india भारत की नहीं पूरी दुनिया की सबसे बड़ी फूड एंड बेवरेज कंपनी है। फूड मतलब तो आप समझ रहे हैं खाने की चीज़ बनाने वाली, और बेवरेज मतलब हो गया पेय पदार्थ, यानी खाने पीने की चीज़ बनाने वाली कंपनी है। तकरीबन एक सौ इक्यानवे देशों में इस कंपनी का कारोबार फैला हुआ है। यदि बात करें कंपनी सबसे ज़्यादा revenue किस चीज़ से कमाती है, तो ये कंपनी बयालीस पॉइंट चार परसेंट revenue अपना मिल्क प्रोडक्ट और न्यूट्रिशन से कमाती है, जिसमें यह कंपनी सेरेलेक, बच्चों का जो पेय पदार्थ होता है, मिल्कमेड और एवरीडे जैसे प्रोडक्ट बनाती है। उसके बाद जो दूसरा सबसे ज़्यादा revenue जिस प्रोडक्ट से कंपनी कमाती है उसका नाम है प्रिपेयर्ड डिशेज और कुकिंग एड्स। देखिए, इससे ये कंपनी इकतीस पॉइंट आठ परसेंट revenue कमाती है, जिसमें ये कंपनी मैगी, सॉस और पास्ता जैसी चीज़ें बनाती है। मैगी यही कंपनी बनाती है Nestle. इसके अलावा तीसरा सबसे ज़्यादा revenue जो ये कंपनी कमाती है वो कमाती है कॉन्फेक्शनरी आइटम से। तकरीबन चौदह परसेंट revenue ये कंपनी कॉन्फेक्शनरी आइटम्स कमाती है, जिसमें ये कंपनी किटकैट और मंच जैसे चॉकलेट बनाती है। उसके बाद चौथा सबसे ज़्यादा जो revenue कंपनी कमाती है वो कमाती है पावर और लिक्विड प्रोडक्ट से, जिसमें मिलो जैसे प्रोडक्ट, माइलो जैसे प्रोडक्ट कंपनी के आते हैं। इससे कंपनी तकरीबन ग्यारह परसेंट के आसपास revenue जनरेट करती है। तो Nestle india के बारे में यह जानकारी, यह ज्ञान आपको कैसा लगा हमें comment करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।